Kutch के पशुपालकों का जीवन बदलने में बड़ी भूमिका निभाई है. कुछ साल पहले तक Kutch से, और वो भी बहुत कम मात्रा में, दूध को प्रोसेसिंग के लिए गांधीनगर की डेयरी में लाया जाता था, लेकिन अब वही प्रोसेसिंग अंजार के डेयरी प्लांट में हो रही है. इससे हर दिन ट्रांसपोर्टेशन में ही किसानों के लाखों रुपए बच रहे हैं. अब सरहद डेयरी के ऑटोमेटिक प्लांट की क्षमता और बढ़ने जा रही है. आने वाले दिनों में यहां का डेयरी प्लांट हर दिन दो लाख लीटर ज्यादा दूध की प्रोसेसिंग करेगा. इसका आसपास के जिलों के पशुपालकों को बहुत लाभ होगा. यही नहीं, नए प्लांट में दही, बटर मिल्क, लस्सी, मक्खन, खोआ जैसे अनेक मिल्क प्रोडक्ट्स में वैल्यू एडिशन भी संभव हो पाएगा. साथियों, डेयरी सेक्टर में जिन पशुपालकों को लाभ हो रहा है उसमें से ज्यादातर छोटे किसान ही हैं. किसी के पास तीन पशु हैं, चार पशु हैं, किसी के पास पांच, किसी के पास सात, और ऐसा करीब करीब पूरे देश में ही है. यहां Kutch की बन्नी भैंस, ये हमारी बन्नी भैंस तो दुनिया में अपना नाम कमा रही है. Kutch में तापमान चाहे पैंतालीस डिग्री हो या फिर तापमान शून्य से नीचे हो, बन्नी भैंस आराम से सब कुछ सहती है और बहुत मौज से रहती है. इसे पानी भी कम चाहिए और चारे के लिए वो दूर दूर तक चलकर चल करके जाने में बन्नी की भैंस को कोई दिक्कत नहीं होती. एक दिन में ये भैंस औसतन करीब करीब पंद्रह लीटर दूध देती है और इससे सालाना कमाई दो से तीन लाख रुपए तक की होती है. मुझे बताया गया है कि अभी हाल में ही एक बन्नी भैंस पांच लाख रुपए से भी ज्यादा में बिकी है. देश के और लोग सुनते होंगे, उनको आश्चर्य होगा, बन्नी की भैंस पांच लाख रुपया, यानी जितने में दो छोटी कार खरीदे इतने में बन्नी की एक भैंस मिलती है. साथियों, साल दो हज़ार दस में बन्नी भैंस को राष्ट्रीय मान्यता भी मिली थी.
आजादी के बाद भैंस की ये पहली ब्रीड थी जिसे राष्ट्रीय स्तर पर इस तरह की मान्यता मिली। साथियों, बन्नी भैंस के दूध का कारोबार और उसके लिए बनी व्यवस्था यहां Kutch में बहुत सफल रही है। देश में बाकी जगह पर भी दूध उत्पादक और दूध का व्यवसाय करने वाला प्राइवेट और कोऑपरेटिव सेक्टर दोनों एक दूसरे से जुड़े हैं और एक बेहतरीन सप्लाई चेन उन्होंने खड़ी की है। इसी तरह फल सब्जी से जुड़े व्यवसाय में भी ज्यादातर बाजारों पर सरकारों का सीधा दखल नहीं है। साथियों, यह उदाहरण मैं विस्तार से इसलिए दे रहा हूं क्योंकि आजकल Delhi के आसपास किसानों को भ्रमित करने की बड़ी साजिश चल रही है। उन्हें डराया जा रहा है कि नए कृषि सुधारों के बाद किसानों की जमीन पर दूसरे कब्जा कर लेंगे। भाइयों बहनों, मैं आपसे जानता हूं, क्या कोई डेयरी वाला आपसे दूध लेने का कॉन्ट्रैक्ट करता है तो आपकी गाय भैंस ले जाता है क्या? कोई फल सब्जी करने का उद्यम करता है तो क्या आपकी जमीन ले जाता है क्या? आपकी प्रॉपर्टी उठा के ले जाता है क्या? साथियों, हमारे देश में डेयरी उद्योग का योगदान कृषि अर्थव्यवस्था के कुल मूल्य में पच्चीस प्रतिशत से भी ज्यादा है। ये योगदान करीब करीब आठ लाख करोड़ रुपए होता है। दूध उत्पादन का कुल मूल्य अनाज और दाल के कुल मूल्य से भी ज्यादा होता है।